हेलो स्ट्रेंट्स एमें क्लासस के इस वीडियो में आपका स्वागत है मैं इस वीडियो में सबसे पाहला सब्सक्राइब कर लेते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं कि सेट आफ रियल नंबर जो फिल्ड होता है और और से आर में हम लोग और फंक्षन डिफाइड कर लेते हैं माल लेते हैं एक फंक्षन है और यह ऐसा फंक्षन लिना है जो कंटीनियोस होगा और वह सारे एक से रियल नंबर के से रियल नंबर के से में defined है तो suppose कर लेते हैं f, g, h इस तरीके से बहुत सारा continuous function defined हो जाएगा उस continuous functions के collection को हम लोग भी करें यह vector space होता है तो vector space of all functions from r into r which are continuous अब आगे क्या कहता है कि if t f of x equal to this integral क्या integral है f of t को integrate करना है with respect to t from 0 to x इस तरीके से एक mapping defined किया जा रहा है जहाँ पर f कहां का member रखना है b का कोई भी member रख सकते हैं तो यहाँ पर 4 option है t is linear transformation t is not linear transformation c option है t of c of f1 plus f2 of x equal to integral of c f1 plus f2 of t with respect to t from 0 to x and 4th option है t of c f1 plus f2 of x equal to integral of c f1 of t with respect to t from 0 to x यह कौन सा option true होगा लेकिन यह क्या है जरा समझेगा t actually एक mapping होगा b से b में होगा कैसे b से b में होगा जरा समझेगा यहाँ पर यहाँ पर defined किया गया है t of f of x equal to इस तरीके से define किया गया 0 to x f of t dt अब यहाँ पर f कोई भी हम लोग b का मेंबर ले लेते हैं मतलब यह continuous function ले लेते हैं तो इस continuous function को integrate करेंगे t के respect में और 0 से x तक integrate करेंगे तो वो एक कोई function नहीं आएगा और कौन सा function आएगा x का function आएगा वो भी continuous function होगा f continuous function integrate करेंगे तो वो continuous function आएगा तो phi जो है वो भी b का मेंबर आगे सपोज कर लेते हैं कि इसका integral phi आ रहा है तो phi भी एक b का मेंबर होगी अगर x दोनों साइट से हटा दे तो t of f equal to जो क्या रहा है phi आ रहा है तो यह f का image बता रहा है t image of f equal to phi ऐसा कर सकते हैं कि यहां पर t mapping हो जाएगा भी से भी में और f का जो image आ रहा है वो क्या रहा है phi आ रहा है t of f equal to phi और 5 जो है वो continuous function है मतलब भी का ही member होगा तो t से t जो है वो एक mapping हो गया भी से भी में अब यह linear transformation है या नहीं तो linear transformation के लिए क्या करना पड़ेगा सिर्फ हम लोग को देखना पड़ेगा कि linearity property satisfy करता है कि नहीं तो आप देखे मैं यहां पर बता रहा हूँ t of माल लिजे यहां पर c1 into f1 plus c2 into f2 यहां पर c1 c2 real number है f1 f2 इसी भी का member है इसको अगर निकालते हैं of x यहां पर of x रखते हैं तो क्या value आएगा इसका जला समझे यहां पर जो definition है उसके अनुसार t of f of x का value होता f of t को integrate करते है f of t को integrate करते है 0 से x तक तो यहां पर c f1 plus c f2 of x को integrate करेंगे c1 f1 c1 है यहाँ पर c1 f1 plus c2 f2 of x को integrate करेंगे कहां से यह x नए t के term में लिखते हैं और t के respect में integrate करते हैं 0 से x तक integrate करते हैं तो देखिए यह 0 to x रहने देते हैं और यहाँ पर आप functions का sum से जानते हैं कि c1 scalar तो खर बाहर हो जाएगा और f1 of t हो जाएगा f1 of t plus c2 scalar बाहर हो जाएगा f2 of t हो जाएगा यह constant होगा c1 c2 real number होगा अब देखिए यहाँ पर हम लोग integration के property से जानते हैं कि c1 जो है वो constant बाहर होगा integrate करना पड़ेगा f1 of t को f1 है यहाँ पर f1 of t को integrate करना पड़ेगा फिर c2 constant को बाहर कर देंगे और 0 से x तक integrate करेंगे f2 of t को अब यह देखिए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं यह लिख सकते हैं t of f1 of x t of f1 of x लिख सकते हैं और यहाँ पर क्या लिख सकते हैं c2 t of f2 of x लिख सकते हैं तो आप देखिए यहाँ पर X को एक साथ हम लोग X को अगर हटा दे X को अगर दोनों साइड से common ले ले लेते हैं X को और हटा देते हैं तो क्या आजाएगा T of C1 F1 plus C2 F2 ब्रावर T of C1 T F1 plus C2 T F2 आजाएगा X को दोनों साइड उमीड कर देंगे तो T of C1 F1 plus C2 F2 ब्रावर आजाएगा C1 of T F1 plus C2 of T F2 तो इसका मतलब linearity property satisfy करेगा तो linearity property satisfy कर रहा है तो यह जो है वो एक linear transformation होता है तो इस तरीके से जो transformation define किया गया वो निस्चतरुप से linear होता है यह best example होता है linear transformation का तो linear transformation तो होगा है T is यह linear transformation यहाँ पर more than one option correct है तो हम लोग और भी आगे चेक करेंगे एक तो हो गया कि T linear transformation है अब T is not linear transformation यह तो नहीं होगा अब हम लोग चेक करते हैं कि यह true है या नहीं तो देखे यह मैं निकाल रहा हूँ T of C F1 plus F2 of X यहाँ पर इसको निकालते हैं हम लोग तो कैसे निकालते हैं definition कैसे define किया गया T of F of X equal to integral होता है F of T को integrate करते हैं तो यहाँ पर C F1 plus F2 of T को integrate करेंगे T के respect में 0 से X तक integrate करेंगे तो देखे यहाँ पर यह वाला option आ रहा है C F1 plus F2 of T DT यहीं integral आ रहा है तो इसका मतलब यह भी true है क्या यह वाला option आएगा क्या यहाँ पर C F1 T DT है तो सिर्फ C F1 T तो नहीं आ रहा है यहाँ पर आगे बढ़ेंगे तो 0 to X C F1 of T plus F2 of T भी आ जाएगा यह भी आ रहा है इसको integrate करना है जबकि यहाँ पर सिर्फ C F1 T है यहाँ पर C है C1 नहीं है C F1 T है तो इसका मतलब यह जो option है वो true नहीं होगा तो कौन-कौन सा option true हो गया यहाँ पर option A और option C जो है वो correct है अब चलिए आगे बढ़ते हैं और next question को देखते है question है define T on R square into itself by T of X1, X2 equal to X1 plus X2 X1 minus X2 then matrix of T inverse relative to a standard basis for R square is क्या करना है देखे T एक linear transformation defined किया गया है R square से R square में ही defined किया गया है इस तरीके से defined किया गया है देखे यहाँ पर हम लोग क्या करते है एक vector space जो है वो two tuples वाला है R square और दूसरा vector space भी यहाँ पर हम लोग वही लेते हैं R square ही लेते हैं और इसमें एक linear transformation defined किया गया है तो defined इस तरीके से किया गया है कि X1, X2 का जो image है वो X1 plus X2 और comma X1 minus X2 आप देख रहे हैं X1 plus X2 comma X1 minus X2 है इस तरीके से defined किया गया है तो इसका क्या करना है matrix of T inverse इस linear transformation का जो inverse transformation होगा उसका matrix निकालना है तो linear transformation तो एक mapping ही होता है तो इस mapping का inverse पहले निकाल लेंगे तो inverse निकालने के लिए क्या होगा R square से R square में होगा inverse जो होगा वो खुद भी R square से R square में ही आएगा तो देखे कैसे निकालते हैं अगर माल लेते हैं कि X Y यहाँ पर एक कोई भी element है और इसका image अगर R of R, T है क्या कर रहे हैं कि X Y का image हम लोग माल लेते हैं R, T है तो क्या करेंगे अब हम लोग यहाँ inverse जो defined होगा उससे T inverse of R, T का value हो जाएगा X, Y अगर X Y जो है वो R T के साथ associate होगा तो T inverse में R, T associate होगा किस के साथ X Y के साथ associate होगा Just opposite हो जाएगा X Y यहाँ R T के साथ associate हो रहा है T linear transformation से T inverse से क्या होगा R, T जो है वो X, Y के साथ associate हो जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे R का value निकालेंगे X Y के term में तो देखिए यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं कि T of X, Y equal to R, T माल लेते हैं और कैसे linear transformation defined किया गया है देख रहे हैं X1 और X2 का T image कैसे निकालते हैं X1 plus X2 और X1 minus X2 तो यहाँ पर हो जाएगा X plus Y और X minus Y हो जाएगा और यह किस के ब्राबर है R, T के ब्राबर तो यहाँ से X plus Y equal to R आएगा और X minus Y equal to T आएगा अब दोनों का आप add कर लीजे 2X आएगा यह किनसे लो जाएगा यहाँ से R plus T आएगा यहाँ से X का भालू आप निकाल सकते हैं तो 1 by 2 R plus 1 by 2 T आएगा फिर दोनों को अगर हम लोग subtract कर लेते हैं तो यह X cancel हो जाएगा 2Y equal to R minus T आएगा तो यहाँ से Y equal to आजाएगा आप देख रहे हैं 1 by 2 R minus 1 by 2 T आएगा 2 इधर divide कर देंगे तो तो X और Y का भालू निकल गया है यहाँ से तो T inverse R, T का भालू जो है वो XY था और X और Y का भालू हम लोग कितना निकल लिए है X का भालू निकाले हुए है 1 by 2 R plus 1 by 2 T कॉमा Y का भालू निकाले हुए है 1 by 2 R minus 1 by 2 T तो अब R और T नहीं लिखकर के आप XY लिख सकते हैं उससे कोई फर्क नहीं पढ़ता है तो T inverse of X, Y equal to R आप देख रहे हैं यहाँ पर R के जगा X put कर दे रहे हैं T के जगा Y put कर दे रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा 1 by 2 X plus 1 by 2 Y कॉमा 1 by 2 X मानस 1 by 2 Y तो यह inverse transformation निकाल गया है इस तरीके से आप inverse transformation निकाल सकते हैं किसी भी mapping का inverse transformation इस तरीके से निकाला जा सकता है अब जरा देखिए जब inverse transformation निकाल गया तो इसका matrix पूछा जा रहा है with respect to standard basis तो देखिए standard basis के respect में matrix निकालने का एक shortcut तरीका होचा है T inverse का निकालना है मान लिजे standard basis B है इसका matrix निकालना है तो बड़ा असानी से निकाल सकते है shortcut तरीका होता है direct हम लोग लिख सकते है inverse को यह transformation को देखते ही बे क्या करना है x और y यहाँ पर दो variable है two tuples है तो x का coefficient यहाँ लिखना है y का coefficient यहाँ लिख दीजे first row बना दीजे x और y का coefficient को और जो दूसरा इसका जो second component है यह two tuples का उसका coefficient से यहाँ पर हम लोग बनाएंगे 1 by 2 और minus 1 by 2 यह जो matrix बना यही इस linear transformation का matrix बन जाएगा लेकिन दियान दीजेगा यह standard basis के respect में ही यह सिप sort कर तरीका है दूसरी basis के respect में नहीं standard basis रहे हैं यह हम लोग direct लिख सकते हैं तो यह matrix निकल जाएगा और यही निकालना था 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2, minus 1 by 2 देखे कौन सा option correct है C option जो है वो correct है 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2, minus 1 by 2 तो यहाँ पर देख रहे हैं matrix of T inverse relative to standard basis 4R square standard basis के respect में निकालना था तो option C जो है वो correct option होगा तो इस तरीके से आप inverse transformation का भी आप यह निकाल सकते हैं matrix देखे मैं एक सवाल दे रहा हूँ आप लोग बताइएगा कि कौन सा इसका inverse transformation निकलेगा T of X, Y कोई टो माल लेते हैं यह 2X plus Y और X minus Y इस तरीके से define किया गया है तो आपको बताना T inverse of X, Y जो है वो कौन सा transformation होगा आप comment box में जरूर बताइएगा और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो सबसे पहले आप like कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए और चैनल को subscribe नहीं किये तो सबसे पहले subscribe कर लिजिए और मिलते हैं next वीडियो में fit to इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू